Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। जी हाँ, class 6 geography का चैप्टर, चैप्टर है motions of the earth. Motions of the earth, earth move करता है। जी हाँ, अर्थ में दो तरह के मोशंस होते हैं। कौन कौन से? रिवॉल्यूशन और रोटेशन। दो ही मोशंस हैं, लेकिन दोनों ही मोशन सरदर्द है। क्यों? क्योंकि दुनिया में जो भी हो रहा है, ठीक है, दिन हो रहा है, रात हो रहा है, गर्मी आ रही है, ठीक है, विंटर्स आ रहे हैं, सारी चीजें जो बारिश हो रही है, सब कुछ, सब कुछ जितना जो भी होता है दुनिया में, सारा सब कुछ इन्हीं मोशंस के कारण होता है, ठीक है। तो बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया कि अर्थ में दो तरह के मोशंस होते हैं। The earth has two types of motions. What are those two types of motions? तो फर्स्ट इज रोटेशन। रोटेशन मतलब क्या होता है? एक्सिस बताया था हमने पिछले चैप्टर में, सारा सब कुछ बेसिक्स में पढ़ा था कि एक्सिस क्या होते हैं, पोल्स क्या होते हैं, वगैरह वगैरह सब कुछ। तो अर्थ अपने एक्सिस पे, एक्सिस ऐसा है नहीं, एक्सिस ऐसा है, टिल्टेड है ना एक्सिस, तो अर्थ अपने एक्सिस के ऊपर खुद रोटेट करता है, ठीक है। पहली चीज, पहला मोशन क्या हो गया? रोटेशन ऑफ द अर्थ। आइए समझाते हैं। तो ये देखो, ठीक, ये बहुत मदद करता है हमारी। अब अर्थ क्या करता है? अर्थ अपने एक्सिस पे रोटेट करता है, तो ये हो गया रोटेशन ऑफ द अर्थ। आया समझ में? ये रोटेशन ऑफ द अर्थ हो गया। अब मेरा नाम है सन, ठीक है, एस ओ एन नहीं, एस यू एन वाला सन, ठीक, तो मैं सूरज हूं मान लो। अब दूसरी रोटेशन, दूसरा जो मोशन होता है किसका? अर्थ का। तो दूसरा मोशन होता है रिवॉल्यूशन वाला, ठीक है। रेवोल्यूशन क्या होता है? रेवोल्यूशन समझना, रेवोल्यूशन मतलब अर्थ इस तरह से क्या करता है, सन के अराउंड रिवॉल्व करता है, ठीक है, सॉरी ये रिवॉल्व करता है। तो अब ऐसा नहीं कि जब रोटेट करेगा तो रिवॉल्व नहीं करेगा, रिवॉल्व करेगा तो रोटेट नहीं करेगा। देखो जब सन क्या करता है, जब अर्थ क्या करता है, रोटेट करता है अपने एक्सिस पे, तो ये इससे दिन और रात होती है, क्योंकि सन, सनलाइट जिधर जाएगी उधर दिन, उधर, और जहां नहीं जाएगी वहां रात, तो ये दिन और रात हो गई, ठीक। ये 24 आवर्स की मूवमेंट हो गई रोटेशन। और रेवोल्यूशन क्या होती है? रेवोल्यूशन जो होती है तो वो इस तरह से जब क्या होता है, अर्थ पूरी तरह से रिवॉल्व करता है, किसको? मैं सन हूं, मैंने बताया था, ठीक है। जब सन को रिवॉल्व करता है तो वो रेवोल्यूशन कहलाती है, जब चारों तरफ घूम के आता है। और ये कितने टाइम पीरियड में करता है? तो एक साल में करता है। एक साल में आप वापस वहीं पे आ जाते हो घूम के, तो ये होता है रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन और रोटेशन दोनों चीजें एक साथ चलती रहती है इस तरह से, ठीक है। ये था रेवोल्यूशन और रोटेशन, और यही है पूरे चैप्टर में, बस पूरे चैप्टर में इसके अलावा और कुछ नहीं है। तो यह जो वीडियो था एक बेसिक इंट्रोडक्शन वीडियो था, जो मुझे आपको बताना था कि हाँ क्या है इस चैप्टर में। इस चैप्टर में रोटेशन और रेवोल्यूशन के बारे में है। अब जैसे मैंने आपसे कहा कि दिन और रात रोटेशन से होती है, जो सीजन्स होते हैं वो रेवोल्यूशन से होते हैं, तो इन्हें हम इन डिटेल समझेंगे। एक वीडियो लेक्चर में पूरा चैप्टर कंप्लीट होने वाला है इसमें, ठीक है। चैप्टर छोटा है, क्रिस्प है, आपने देखा, तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में वही डिस्कस करेंगे। क्या क्या पढ़ने वाले हैं देखिए। तो what we are going to study in this chapter, इस पूरे चैप्टर का कंटेंट क्या होने वाला है, तो रोटेशन, रेवोल्यूशन, देयर इंप्लीकेशंस, उनके इंप्लीकेशन जैसे मैंने आपको समझा दिया कि दिन और रात और ये सारी चीजें। फिर क्या है, ऑर्बिट, ऑर्बिट क्या होता है वो समझाऊंगा मैं आपको, समर सॉलिस्टिस, विंटर सॉलिस्टिस, ठीक है, इक्विनॉक्स, तो ये सारी चीजें जो है ये हम क्या करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक साथ पढ़ेंगे। और उसके बाद में NCERT Solutions, क्वेश्चंस तो आपके पास भी हैं, आंसर्स नहीं है। आंसर्स कहां मिलेंगे? आंसर्स मेरे पास मिलेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम इसके आंसर्स डिस्कस कर लेंगे। फाइन, तो ये सारा सब कुछ हमारे चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। एक बेसिक इंट्रोडक्शन में मैंने आपको बता दिया कि क्या है चैप्टर में। ओके, तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम बहुत इंटरेस्टिंग चीज पढ़ने वाले हैं। वो क्या है? वो है motions of the earth. Earth जो रोटेट करता है, रिवॉल्व करता है, उसी चीज पे सारी चीजें निर्भर रहती है। मतलब उसी रोटेशन पे, उसी रेवोल्यूशन पे डिपेंड होता है कि दिन होगा या रात होगा। उसी रोटेशन पे या रेवोल्यूशन पे डिपेंड होता है कि कौन सा सीजन होगा। और मुझे पता है आपको यह कंफ्यूजन है, इसीलिए आप इस वीडियो लेक्चर को देख रहे हैं। बिलीव मी, वीडियो लेक्चर के एंड तक आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी कि अर्थ का रोटेशन क्या होता है, रेवोल्यूशन क्या होता है, रोटेशन के क्या इंपैक्ट होते हैं, रेवोल्यूशन के क्या इंपैक्ट होते हैं, दिन और रात कैसे होते हैं, क्यों कभी समर्स आते हैं, क्यों कभी विंटर्स आते हैं। ये सारी चीजें कंप्लीटली एक वीडियो लेक्चर में कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ने वाले हैं। स्टे कनेक्टेड और टॉपिक को साथ में लेके चलिए। देखिए यहां पे क्या लिखा है, the earth has two types of motion. Earth के मेन दो तरह के मोशन होते हैं। कौन कौन से होते हैं? रोटेशन, ठीक है, रोटेशन क्या होता है? Movement of earth on its own axis. अब ये देखिए, अर्थ का अपना एक एक्सिस होता है। ये पिछले वीडियो लेक्चर में जो पहले वाले चैप्टर्स हमने डिस्कस किए उसमें मैंने आपको बताया है कि एक्सिस किस तरह से अर्थ का होता है। एक्सिस मतलब क्या होता है? एक जो एक कह सकते हैं इमेजिनरी लाइन जो दोनों पोल्स से पास होते हुए निकल रही है, ठीक है। अब जो एक्सिस होता है तो उस एक्सिस पे अर्थ क्या करता है? रोटेट करता है। और ये होता है अर्थ का रोटेशन। कैसे, वो मैं आपको समझाता हूं। ये अर्थ है हमारा, अर्थ का ये एक्सिस जो है तो ये टिल्टेड रहता है, एकदम सीधा नहीं है, झुका हुआ है, ठीक है। अब ये जो अर्थ का एक्सिस है वो टिल्टेड है और उस टिल्टेड एक्सिस के ऊपर अर्थ रोटेट करता है। कैसे रोटेट करता है? वेस्ट से ईस्ट में। अब ये जो रोटेशन होता है, ठीक है, ये देखिए, ये रोटेशन जो होता है तो इस रोटेशन के कारण दिन और रात होते हैं। आपके मन में सवाल, बस हमें यही जानना है कि दिन और रात रोटेशन से कैसे होते हैं। जादू से बताऊंगा, देखिए जादू दिखाते हैं आपको। देखिए हम बेसिकली क्या पढ़ेंगे, हम ये देखेंगे कि किस तरह से अर्थ का जो रोटेशन होता है तो उस रोटेशन के कारण डे और नाइट होता है। अब हमारे पास में सन भी है, हमारे पास में अर्थ भी है, और अर्थ रोटेट भी करता है। अर्थ कैसे रोटेट करता है? वेस्ट टू ईस्ट। अब मान लीजिए क्या होता है कि अर्थ अप, अपने एक्सिस पर रोटेट कर रहा है। जब अर्थ अपनी एक्सिस पर रोटेट कर रहा होता है उस समय पे क्या होता है कि जो अर्थ का पार्ट सन के टुवर्ड्स फेस कर रहा होता है, ठीक है, अर्थ का जो पार्ट सन के टुवर्ड्स फेस कर रहा होता है वहां पे डे लाइट जा रही है, ये डे लाइट है, डे लाइट जा रही होती है, और जो पार्ट पीछे की तरफ होता है, ठीक है, वहां पे डे लाइट नहीं जा रही होती है। तो क्या होता है प्रैक्टिकली, जैसे अब इंडिया आया, ये हमारा प्यारा भारत, ठीक है, तो इंडिया में अभी क्या हो रही है, मॉर्निंग हो रही है, गुड मॉर्निंग, ठीक। और जैसे जैसे दिन बीतते जाएगा तो धीरे धीरे इवनिंग होते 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 अब जो दूसरे देश है वहां पे मॉर्निंग होने लगी, जैसे ब्रिटेन वगैरह में अब मॉर्निंग हो रही है और इंडिया में अब शाम हो चुकी है, इंडिया पीछे चले गया है। और इस समय तक अगर हम देखेंगे तो अमेरिका में रात, दिन हो रहा है और इंडिया में रात हो रहा है। तो सारी चीजें डिपेंड करती है किस चीज पे, अर्थ के रोटेशन पे। इस तरह से इस फिनोमिना से हम समझते हैं कि रोटेशन के कारण डे और नाइट होता है। क्लियर? आई होप आपको ये समझ में आया जो भी हमने अभी आपको जादू दिखाया है। ठीक है, तो हमने प्रैक्टिकली देखा कि किस तरह से जो रोटेशन होता है, रोटेशन के कारण क्या होता है, डे और नाइट होता है। फाइन। अब जो आपकी बुक में जो कंटेंट दिया है हम उससे डिस्कस कर लेते हैं। वैसे मैंने आपको प्रैक्टिकली सारी चीजें समझा दी है। देखिए, motions of the earth पढ़ रहे हैं तो एक तो रोटेशन देख लिया हमने, रोटेशन को कंप्लीटली समझ लिया। दूसरा है रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन को भी प्रैक्टिकली अभी देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे देता हूं रेवोल्यूशन होता क्या है। रोटेशन पे हमने देखा अपने ही एक्सिस पे घूम रहा है अर्थ, ठीक है, अर्थ लाते हैं तो अपने ही एक्सिस पे घूम रहा है, ये रोटेशन हो गया। रेवोल्यूशन में क्या होता है, रेवोल्यूशन में मान लीजिए जैसे ये सन है, ठीक है, इसको सन सपोज करते हैं हम, तो सन के अराउंड रिवॉल्व जब करता है, ऐसे जब सन के अराउंड क्या करता है, रिवॉल्व करता है अर्थ, तो वो रेवोल्यूशन कहलाता है। अब अर्थ दोनों चीजें एक साथ कर रहा होता है, रोटेट भी कर रहा होता है और रिवॉल्व भी कर रहा होता है इस तरह से, तो रोटेशन रेवोल्यूशन चलता रहता है। अब मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था सारी चीजें, जब हमने बेसिक फीचर्स, जिन लोगों को बिल्कुल नहीं पता है Geography के बारे में, जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं और इस वीडियो लेक्चर पे आ गए हैं, तो उन लोगों को क्या करना है, उन लोगों को पहले बेसिक फीचर्स वाला वीडियो लेक्चर देखना चाहिए। बेसिक फीचर वाले वीडियो लेक्चर से आपको क्लियर हो जाएगा कि अच्छा एक्सिस वगैरह क्या सारी चीजें, लॉन्गिट्यूड्स क्या है, लैटिट्यूड्स क्या है, ठीक है। बाकी नहीं भी समझा है तो थोड़ा थोड़ा मैं बताते चलता हूं। देखिए अब ये दो फिनोमिना होते हैं। रेवोल्यूशन क्या होता है, movement of the earth around a sun in fixed path known as its orbit, ठीक है। और जब ये जैसा सन है और अर्थ क्या करता है, जब सन के अराउंड रिवॉल्व करता है तो उसका एक रास्ता होता है, उस रास्ते को ऑर्बिट कहा जाता है, ठीक है, वो रेवोल्यूशन होता है, ठीक। अब देखो रेवोल्यूशन भी समझेंगे अभी और इन डिटेल में, पहले रोटेशन वाले कंसेप्ट समझते चलो। तो the axis of the earth makes an angle of 66 and half degree with its orbital plane. मैंने जैसे बताया ये सन है, तो सन के अराउंड जब रिवॉल्व करता है अर्थ तो वो एक ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है एक रास्ते पे। अब जो अर्थ है तो अर्थ का जो एक्सिस है, ठीक है, यहां पे मैंने आपको दिखाया था अर्थ का एक्सिस क्या है, टिल्टेड है। तो यहां पे वही बताया गया है कि अर्थ का जो एक्सिस है वो क्या है, the axis of earth makes an angle of 66 and half degree with the orbital plane. तो एकदम सीधा नहीं है, टिल्टेड है थोड़ा सा। और इसी टिल्टेशन के कारण क्या है, वो जब इस ऑर्बिटल प्लेन पे घूम रहा होता है अर्थ, जब रिवॉल्व कर रहा होता है तो टिल्टेड वे में ही रिवॉल्व करता है, ठीक है। Therefore tilted while revolving around the sun. अब स्फेरिकल शेप है, देखो ये चीज भी समझना आप, शेप कैसा है, एक स्फीयर है, ठीक है, स्फीयर है तो उसके कारण से क्या होता है, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था कि जब जिस तरफ से लाइट आ रही होगी तो लाइट एक ही तरफ रहेगी, सेमी स्फीयर में, सेमी सर्कल में क्या रहेगी, लाइट रहेगी, बाकी पीछे वाले हिस्से में क्या डेवलप हो जाएगा, डार्कनेस डेवलप हो जाएगी, वह रहता है, ठीक है। तो spherical shape of the earth, ठीक है, therefore the proportion facing the sun experiences day While the other half away from the sun experiences night. जैसे अभी समझाया था कि एक तरफ दिन रहेगा, एक तरफ रात रहेगी। आगे क्या है, circle of illumination. Circle of illumination भी बनता है। ये क्या चीज है? तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या है, मतलब आधा दिन और आधा रात, तो वो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन हो गया। ठीक है, आगे देखो क्या है, अब इस, इस चीज को समझना। This circle does not coincide with the axis. हाँ, अब ये जो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बना है, जैसे हम देखें तो इस तरफ क्या है, आधा सर्कल डार्क है, आधा सर्कल, अ, डे लाइट है। ठीक है, तो ये जो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन है ये it does not coincides with the axis. Coincide मतलब क्या होता है ये समझाता हूं। देखो मैं आपको, ये एक्सिस है, समझना इस चीज को। एक्सिस थोड़ा सा टिल्टेड है ना, कितना टिल्टेड है वो एक्सिस, तो 66 एंड हाफ, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो 23 डिग्री, अ, 23 एंड हाफ डिग्री। ठीक है, तो इस तरह से जो टिल्टेशन है उसका, तो उस टिल्टेशन के कारण क्या होता है देखो कि जो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बना है, आप देखोगे तो इस तरफ हाफ है, तो ये इतना जो पार्ट है ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया। तो एक समय पे क्या रहता है कि सनरेज डायरेक्ट कहां तक जा रही है, नॉर्थ पोल के ऊपर तक जा रही है और साउथ पोल पे नहीं आ रही है। अब यही अर्थ की पोजीशन जब यहां होगी तब कैसी होगी पता है, तब ऐसी होगी कि सनरेज कहां तक आ रही होगी, साउथ पोल तक आ रही होगी, नॉर्थ पोल तक नहीं जा रही होगी, इस तरफ जब पोजीशन रहेगी। अगर इसमें कंफ्यूजन है थोड़ा सा भी तो थोड़ा सब्र करो, क्यों? क्योंकि अभी हम इसे प्रैक्टिकली देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। ठीक, ये चीज समझना, the circle does not coincide with the axis. ये जो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बना है तो ये एक्सिस से कंसाइड नहीं करता है। नॉर्मली अगर टिल्टेशन नहीं होता तो एकदम बराबर आधा अंधेरा आधा उजाला रहता, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ठीक है, और इसी कारण से क्या होता है, समर्स और विंटर्स नॉर्थ हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में आगे पीछे होते हैं। मतलब, अ, ऐसा रहता है कि जब नॉर्थ में, अ, समर्स रहेंगे तो साउथ में क्या रहेगा, सदर्न हेमिस्फीयर में क्या रहेगा, विंटर्स, और जब सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर्स रहेंगे तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर्स में, अ, समर रहेंगे। तो वो कैसे काम करती है चीजें वो मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, अब देखिए क्या है, Earth takes about 24 hours to complete one rotation around the axis. हाँ, ये हम देखेंगे कॉम्प्रिहेंसिवली रेवोल्यूशन वाले सेक्शन में। अभी अर्थ जो है तो एक पूरा रोटेशन कंप्लीट करने में 24 आवर्स लेता है, और इसी कारण से 24 आवर्स में एक पूरा डे कंप्लीट होता है। 12 आवर्स में हम देखते हैं नाइट रहती है, 12 आवर्स में डे रहता है यूजुअली। ठीक है, यूजुअली कह रहा हूं। तो ये जो एक पूरा रोटेशन कंप्लीट करता है अर्थ, उसे एक अर्थ डे कहा जाता है, एक अर्थ डे होता है। ठीक है, what would happen if the earth did not rotate? चलो रोटेशन से हमें समझ में आ गया दिन और रात होती है, लेकिन अगर दिन और रात आ, मतलब अर्थ ने रोटेट करना बंद कर दिया तो आप कहेंगे बस दिन और रात नहीं होंगे, कहीं जहां रात है वहां हमेशा रात रहेगी, जहां दिन है वहां हमेशा दिन रहेगा। लेकिन इससे बड़ी भी एक प्रॉब्लम है, क्या है? अब देखिए जहां पे सनरेज जा रही है वहां पे सनरेज जाते ही रहेगी, जाते ही रहेगी, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे कुछ इस तरह से आपकी हालत हो जाएगी, एक्सट्रीम टेम्परेचर कंडीशंस रहेगी, ठीक है। क्लाइमेट जो रहेगा एक्सट्रीमली हॉट रहेगा। और जहां सनरेज नहीं जा रही है वहां पे क्या रहेगा, वहां पे सनरेज जा नहीं रही है तो प्ला, प्लांट्स वगैरह तो कुछ होंगे नहीं। और दूसरी चीज क्या है कि वहां पे फिर कंटिन्यूसली क्या रहेगा, अंधेरा रहेगा। अंधेरे के साथ साथ में चलो आपने लाइट लगा ली मान लिया, ठीक है, लाइट लगा लोगे लेकिन जो टेम्परेचर कंडीशन है तो डिप होते जाएगी और टेम्परेचर कम होते जाएगा, तो वहां पे भी एक्सट्रीम विंटर्स होंगे। तो इसीलिए सन का रोटेशन जो वो दिन और रात से ज्यादा इसलिए भी जरूरी है कि एक मॉडरेट टेम्परेचर बना रहे, ठीक है। तो एक्सट्रीम कंडीशंस होगी, life would not be possible, और अर्थ पे फिर लाइफ पॉसिबल ही नहीं हो पाएगी। आप बोलोगे दिन भर उजाला रहेगा तो हमें दिन भर स्कूल में बैठना पड़ेगा, तो आपकी चिंता वहीं तक होगी, लेकिन उसके अलावा भी बड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, एक्सट्रीम कंडीशंस हो सकती हैं। तो आप देखो कि नेचर ने कितने सोच समझ के हर चीज को अपना अपना मोमेंट दिया है, ठीक है। तो यहां पे रोटेशन बहुत ज्यादा जरूरी होता है। फाइन, चलो तो ये पूरी रोटेशन की कहानी थी। अब देखते हैं हम रेवोल्यूशन की कहानी, ठीक है। रेवोल्यूशन की कहानी क्या है, तो रेवोल्यूशन क्या है, रेवोल्यूशन से जुड़े हुए फिनोमिनास क्या है। मैं आपको अभी एक ब्रॉड आउटलाइन बताता हूं कि रेवोल्यूशन के कारण क्या होता है। रेवोल्यूशन जब इस तरह से अर्थ सन के अराउंड रिवॉल्व करता है तब सीजन्स चेंज होते हैं। अर्थ की अगर यहां पोजीशन है तो तब कुछ और सीजन रहेंगे, अर्थ की यहां पोजीशन रहेगी तब कुछ और सीजन रहेंगे। ये सीजन्स कैसे होते हैं? रेवोल्यूशन से। है कंफ्यूजन? चलो इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। जादू देखोगे? फिर से आप देखते हैं कि किस तरह से रेवोल्यूशन से डे और नाइट होता है। रेवोल्यूशन मैंने आपको बताया था कि सन के अराउंड जब अर्थ क्या करता है, रिवॉल्व करता है। अब हमारे पास में हमारा आर्टिफिशियल व्हाइट सन है, ठीक। अब देखिए क्या चीजें होती है। तो जैसे अर्थ मान लीजिए इस समय पे क्या होने वाला है, अभी आप और वीडियो में आगे देखेंगे समर सॉलिस्टिस विंटर सॉलिस्टिस क्या होता है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक आइडिया देते चलता हूं। तो अर्थ अपने एक्सिस पर टिल्टेड है और आप डायरेक्ट सनरेज आप देखोगे तो नॉर्मल सिचुएशन में डायरेक्ट सनरेज हमें लगता है इक्वेटर पे होगी, लेकिन जब ऐसा होता है कि direct sunrays tropic of cancer तक जा रही होती है, ये देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक नदर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्ट सनरेज आ रही है। तो अभी क्या देखने को मिल रहा है हमें कि जो ऊपर वाला नदर्न हेमिस्फीयर है तो नदर्न हेमिस्फीयर हेमिस्फीयर के नदर्न पोल्स के पीछे तक डायरेक्ट सनरेज होती है, क्योंकि जो डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन है वो ओवरहेड होती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। इस कारण से क्या होता है, नॉर्थ पोल पे भी अभी ये देखो ये नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल पे भी डे देखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। लेकिन वही अगर आप देखोगे साउथ पोल पे, तो साउथ पोल पे आपको क्या देखने को मिलेगी, नाइट देखने को मिलेगी, ठीक है। अब देखो एकदम एग्जैक्ट आप रेप्लिका नहीं बना सकते, फिर भी we are trying our best कि हम एग्जैक्ट रेप्लिका बनाने की कोशिश करें। क्लियर? अब यही मूवमेंट चेंज होती है कब, यही मूवमेंट चेंज होती है विद द रेवोल्यूशन, ठीक है। तो अब जब रिवॉल्व करके, ठीक है, अब ये रिवॉल्व करके देखो ये ये पोजीशन जब रहेगी तो आपको क्या दिख रहा है कि दोनों पोल्स पे इक्वल लाइट जा रही है, तो ये इक्विनॉक्स कहलाएगा, ठीक है, ये इक्विनॉक्स रहेगा। अब यही पोजीशन चेंज हो जाती है कब, यही पोजीशन चेंज हो जाती है जब आप पहुंचते हो कहां पे, आप पहुंचते हो विंटर सॉलिस्टिस पे। विंटर सॉलिस्टिस में क्या होता है, तो विंटर सॉलिस्टिस में डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन कहां रहेगी, सदर्न पोल पे, ठीक है। मतलब डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन जाएगी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तक, मतलब साउथ पोल पे भी अभी क्या रहेगा, डे लाइट रहने वाली है, ठीक है। तो जो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बनने वाला है वो कहां तक रहेगा, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन साउथ पोल के पीछे तक रहेगा। क्लियर है? क्योंकि डायरेक्ट सनरेज अभी कहां जा रही है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे जा रही है। फाइन। और नॉर्थ पोल जो है, तो नॉर्थ पोल इस समय क्या कर रहा होगा, सनलाइट जो होती है, डे लाइट जो होती है, तो इससे डिप्राइव्ड होगा। ठीक है, इसी कारण से यहां पे विंटर होंगे अभी। क्लियर? ये विंटर का टाइम है, क्यों? क्योंकि डायरेक्ट सनरेज सदर्न हेमिस्फीयर में है, नॉर्थ हेमिस्फीयर में विंटर हो गया। और वाइसा वर्सा क्या होता है, ये रेवोल्यूशन करने के बाद में जब ऐसी पोजीशन पर रहता है तो सनरेज कहां रहती है, डायरेक्ट नदर्न हेमिस्फीयर में, तो नदर्न हेमिस्फीयर में समर्स रहते हैं। अब जब यहां समर होंगे तब नीचे क्या होगा, विंटर होगा। सारा खेल किस चीज पर डिपेंड करता है, सारा खेल डिपेंड करता है, अगर हम देखें सारा खेल डिपेंड करता है सोलर इंसुलेशन पे। तो I hope आपको समझ में आया कि कैसे रोटेशन और रेवोल्यूशन दोनों कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। रोटेशन से डे एंड नाइट समझाया था और रेवोल्यूशन से सीजन समझाया। इसे थ्योरी पार्ट पर और देखते हैं। चलिए, I hope मजा आया आपको। ठीक है, हमने अभी सारा सब कुछ समझ लिया आप कि अर्थ के रोटेशन दिन और रात होता है, और अभी जो मैंने आपको रिसेंटली बताया वो क्या होता है कि अर्थ के रेवोल्यूशन से मौसम बदलते हैं, कैसे वो भी बता दिया। क्यों? क्योंकि सारी चीज डिपेंड करती है अब अर्थ के टिल्टेशन के ऊपर। अर्थ टिल्टेड है, अपनी अर्थ का जो एक्सिस है वो टिल्टेड है, तो सारे फिनोमिनाज होते हैं। अब हम उसको थ्योरी पार्ट पे एक बार देखते हैं। देखो सारा, ठीक, it takes around 365 days to revolve around the sun. तो ये जो एक पूरा रेवोल्यूशन होता है इस तरह से घूम के आने का अपनी जगह पे वापस, ये 365 दिन लेता है अर्थ। यूजुअली 365 दिन रहता है। यूजुअली क्यों कहा? क्योंकि फिक्स 365 दिन नहीं होते, अप्रॉक्स बोल रहे हैं हम। 365 तो हम अप्रॉक्स बोलते हैं, हमेशा 365 डेज प्लस 6 आवर्स लेता है। तो अब ये 6 आवर देखो, एक साल में 6 आवर्स बचे, दूसरे साल में भी 6 आवर्स बचे, तीसरे साल में भी 6 आवर्स बचे, तो और जो चौथा साल रहेगा तब भी 6 आवर बचे, तो सिक्स फोर ज़ा twenty four hours, twenty four hours is equal to one day. तो ऐसे में तो हम 10 सालों में 10 दिन पीछे हो जाएंगे। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, जो 6 घंटे ऊपर एक्स्ट्रा लगते हैं ना, तो 6 घंटे को हम सेव करके रखते हैं। फिर क्या करते हैं, 6 hours saved every year are added to make one day. ठीक है, ये हर हर साल जो आप 6 घंटे बचा रहे हैं, तो 4 सालों के 6 आवर्स को मिला के आप क्या करते हो, 24 आवर्स बनाते हो, वन डे बनाते हो over span of 4 years. फिर क्या करते हो, therefore in every 4 year there there is a year with 366 days. और इसीलिए क्या होता है, हर 4 साल के बाद में 366 डेज का एक साल आता है। ठीक है, जिसमें आपको स्कूल एक साल ज्यादा जाना पड़ता है। कौन सा कौन सा उसे उस साल को हम लीप ईयर कहते हैं। ठीक है, जिसमें फरवरी में क्या होता है, 29 डेज हो जाते हैं। आया ना समझ में? तो ये सब कुछ होता है रेवोल्यूशन के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर? अब देखिए क्या है, तो the earth is going around the sun in an elliptical orbit. और एक चीज और बता दें, जैसे मैंने आपको अभी बताई थी क्या, कि अर्थ जब घूमता है सन के आजू बाजू, जब अर्थ क्या करता है, सन को रिवॉल्व करता है, तो वो एलिप्टिकल वे में, ठीक है, एक अंडाकार आकृति में, मतलब something which is shaped like like an egg, ठीक है, एग की तरह होता है ना, तो ये जो रास्ता है इसका जो ऑर्बिट है ना, ये एलिप्टिकल है, एकदम सर्कल नहीं है। क्लियर है? और एलिप्टिकल ऑर्बिट होने के कारण क्या होता है, यहाँ पे अलग अलग जैसे हम देखेंगे सीजन्स भी हमें ऑब्जर्व करते हैं हम। अब सीजन्स में क्या क्या होता है, चलो वो मैं आपको बताता हूं। वैसे हमने प्रैक्टिकली देख लिया है, अब यहां पे समझते हैं।
तो ये जो इलेप्टिकल ऑर्बिट होता है तो ये इंक्लाइंड होता है, थोड़ा सा इलेप्टिकल ऑर्बिट उसी के साथ साथ में एक्सिस थोड़ा सा टिल्टेड होता है, और इसी कारण से क्या होता है, सीजन्स होते हैं। तो समर, विंटर, स्प्रिंग और ऑटम, ये चार सीजन्स होते हैं, ठीक है। अब ये चार सीजन कैसे काम करते हैं, तो समर सीजन क्या होता है, समर इन नदर्न हेमिस्फीयर। हम देखो एक चीज और बताता हूं कि हम समर बोल रहे हैं तो समर हमारे लिए बोल रहे हैं, लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर में तो विंटर होगा ना, लेकिन हम उसे समर से क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि जैसे देखोगे तो आप Geography वगैरह जो सारे डेवलपमेंट हुए तो लोग नदर्न हेमिस्फीयर में पहले ज्यादा रहते थे, सदर्न हेमिस्फीयर में लोगों ने बाद में जाना स्टार्ट किया, तो सब कुछ वो नदर्न हेमिस्फीयर के हिसाब से लिखा पढ़ा गया है, तो हम उसे समर ही बोलेंगे। तो चार सीजन जो होते हैं, और चार सीजन में चार फिनोमिना भी होते हैं। समर सॉलिस्टिस होता है, ठीक है, विंटर सॉलिस्टिस होता है और इक्विनॉक्स होते हैं। इक्विनॉक्स भी समझाता हूं, सॉलिस्टिस भी समझाता हूं। देखो तो समर इन नदर्न हेमिस्फीयर, इसका मतलब क्या हुआ, समर इन नदर्न हेमिस्फीयर का मतलब ये होगा कि अब डायरेक्ट रेस कहां पे आ रही है, अभी जो कौन से एक्सिस के पीछे तक जा रही है, मतलब एक्सिस की पोजीशन ऐसी है तो नदर्न जो सर्कल, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन है उसके पीछे तक जा रही है रेस नदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। North pole is inclined towards the sun, north pole inclined है सन के टुवर्ड्स, तभी तो इसके पीछे तक क्या जा रही है, सनरेज जा रही है। फिर क्या हो रहा है, इस तरह की पोजीशन है, जैसे अगर ये सन है तो अर्थ की पोजीशन कुछ इस तरह से, तो यहां से सनरेज, ये बड़ा बन गया, छोटा कर देते हैं चलो, ठीक है, यहां से सनरेज यहां तक जा रही है, तो नॉर्थ पोल पे क्या हो रहा है, नॉर्थ पोल पे सनरेज एक्सिस के पीछे तक जा रही है, क्लियर। फिर उसके बाद में क्या होता है, Tropic of Cancer receives the direct rays, और डायरेक्ट सन की जो ओवरहेड पोजीशन है तो वो कहां तक आ गई, जीरो डिग्री के ऊपर जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है हमारा, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक आ गई है, ठीक है। क्या होता है, twenty first June longest day and shortest night. यहां पे क्या होता है कि अब क्योंकि डायरेक्ट सनरेज यहां तक आ रही है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक आ रही है और रोटेशन हो रहा है, तो रोटेशन के चलते क्या है कि मैक्सिमम एरिया जो है नदर्न हेमिस्फीयर में क्या कर रहा है, सनलाइट को रिसीव कर रहा है। तो ट्वेंटी फर्स्ट जून जो हो रहा है, जो लोग ट्वेंटी फर्स्ट जून को देख रहे हैं ये वीडियो लेक्चर को, वो कमेंट करके बताएंगे। तो ट्वेंटी फर्स्ट जून को longest day and shortest night होती है, क्यों? क्योंकि डायरेक्ट सनरेज नदर्न हेमिस्फीयर में, और उसी दिन क्या होगा, सदर्न हेमिस्फीयर में उनके यहाँ विंटर चल रहे हैं, तो विंटर चल रहे हैं तो उस हिसाब से वहां पे शॉर्टेस्ट डे होने वाला है और लॉन्गेस्ट नाइट होने वाली है, ठीक है। Conditions are reversed in southern hemisphere, वही मैंने कहा कि ये जो सारी कंडीशंस आपने समर सोलिस्टिस में नदर्न हेमिस्फीयर में देखी है तो ठीक उलट हो जाती है सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। देख लो सदर्न हेमिस्फीयर में फिर क्या होता है, विंटर सोलिस्टिस होता है, मतलब सदर्न हेमिस्फीयर में तो समर रहेगा, लेकिन हमारे यहां क्या रहेगा, हमारे यहां विंटर रहेगा, तो इस कारण से विंटर सोलिस्टिस कहा जाता है। Summer in southern hemisphere, south में जो सदर्न हेमिस्फीयर है, सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, समर होता है, ठीक है, ठीक है। Tropic of Capricorn receives the direct sun rays. अब सनरेज कहां आ रही है देखो, तो जैसे ये सन है, ये सन है, ठीक है, और ये अर्थ है, तो अब ये इक्वेटर है, और तो अब सनरेज डायरेक्ट कहां जा रही है, अब डायरेक्ट सनरेज जा रही है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे जा रही है, मतलब क्या है कि नॉर्थ पोल जो है, तो नॉर्थ पोल पे अब सनरेज नहीं है, अब सनरेज डायरेक्ट कहां है, साउथ पोल पे, ठीक है। साउथ पोल ये है तो साउथ पोल के पीछे तक अब सनरेज जा रही है, फाइन, जैसा भी दिखाया था आपको। तो Tropic of Capricorn receives direct sun rays, ठीक है, and south pole is tilted towards the sun. अब ये देखो साउथ पोल जो है तो साउथ पोल टिल्ट कर गया सन के टुवर्ड्स, ठीक है, सन के टुवर्ड्स किसका झुकाव ज्यादा है अभी, साउथ पोल का, ठीक। अब ये तारीख कौन सी होती है, तो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर के दिन ऐसा होता है। Twenty second December longest day and shortest night in southern hemisphere. यहां पे ये लोग क्या बना रहे हैं, जैसे हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि विंटर्स में हम यूजुअली क्रिसमस मनाते हैं पूरे नदर्न हेमिस्फीयर में, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में लोग क्या करते हैं, समर्स के टाइम पीरियड में क्रिसमस मनाते हैं। तो क्रिसमस की डेट वही रहेगी लेकिन वहां पे समर रहेगा। क्यों? क्योंकि टिल्टेशन किसका, एक्सिस का टिल्टेशन सन के टुवर्ड्स कब होता है सदर्न हेमिस्फीयर में, जब विंटर सोलिस्टिस होता है, ठीक है। तो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर के दिन वहां पे क्या होता है, लॉन्गेस्ट डे होता है, जो हम ट्वेंटी फर्स्ट जून को ऑब्जर्व करते हैं, वही same to same phenomena southern hemisphere में ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को वो लोग ऑब्जर्व करते हैं, longest day and shortest night in southern hemisphere. आया समझ में? ये पूरा फिनोमिना जो है बड़ा मजेदार है, इसे समझ लेते हैं हम तो बहुत सारी चीजें Geography को पढ़ने में समझने में आसान हो जाती है। I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आई है, रिलेट कर पाए हो, ठीक है। तो अब ये देख लो एक बार और, तो ये नदर्न हेमिस्फीयर में जब डायरेक्ट सनरेज हैं तो यहाँ सॉरी ये ये यहां से सिचुएशन स्टार्ट करते हैं हम। नदर्न हेमिस्फीयर में क्या है, जब डायरेक्ट सनरेज आ रही होगी तो ये समर सॉलिस्टिस होगा, डेट ट्वेंटी फर्स्ट जून होगी। अब अगर आप देखें गौर से तो आपको समझ में आएगा कि हाँ नॉर्थ पोल के पीछे तक सनरेज जा रही है, डायरेक्ट वर्टिकल रेज जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होती है। और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या कंडीशन है, यहाँ पे अंधेरा है, ठीक। अब ये क्या करता है, ये घूम के जब आता है इस तरह से, यहाँ पे जब पोजीशन रहती है तो देखो यहाँ पे पोजीशन ऐसी है कि टिल्टेशन, अब सन को टिल्टेशन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, सन को सेम अर्थ दिख रहा है। एक एग्जाम्पल जैसे मैं आपको बताता हूं कि एग्जाम्पल में क्या होता है, एग्जाम्पल में देखिए अगर आप सन है, आपको अभी क्या दिख रहा है, आपको अभी आप देखोगे तो नदर्न हेमिस्फीयर ज्यादा दिख रहा है, ठीक है। लेकिन यही चीज जब आप ऐसी पोजीशन पे देखोगे तो अब आपको क्या दिख रहा है, अब आपको पूरा नॉर्थ और साउथ बराबर दिख रहा है। तो ये इक्विनॉक्स की पोजीशन होती है। इक्विनॉक्स की पोजीशन में क्या होता है, ये देखिए, मान लीजिए अर्थ ऐसा था, अब अर्थ रोटेट करके सन के यहां आ गया और ये जो पीछे सन है, ये वाला सन है, ठीक है। तो अब सन को तो बराबर दिख रहा होगा ना, जैसे आपको अभी नॉर्थ पोल और साउथ पोल बराबर दिख रहे हैं, तो सन को भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल बराबर दिख रहे होंगे, तो सनरेज इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड रहती है। लेकिन वही चीज अगर यहां पे होगी, ठीक है, यहां पे होगी, मतलब ये सन है और ये अर्थ है, तो एकदम आमने सामने है, मतलब आप सन हो और ये अर्थ है, तो ऐसी पोजीशन होगी। तब क्या होता है कि दोनों पोल एक साथ नहीं दिखते हैं, तो वही सिंपल सा खेल रहता है, ठीक है। तो इक्विनॉक्स पे क्या होता है, दोनों पोल्स इक्वली दिख रहे होते हैं, इक्विनॉक्स पे दोनों पोल्स इक्वली दिख रहे होते हैं। तो यहां पे क्या होता है, इक्वल डे और इक्वल नाइट होती है, और ऐसा साल में दो बार होता है, क्योंकि एक बार इस पोजीशन पे दिखेगा अर्थ, एक बार उस पोजीशन पे दिखेगा। तो एक इक्विनॉक्स, एक स्प्रिंग इक्विनॉक्स होता है, ठीक है, और एक क्या होता है, एक ऑटम इक्विनॉक्स होता है। इसे समझते हैं, चलिए।
हम्म, ये देखिए यहां से आप देख रहे हो तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन अभी यहां बन रहा है, ये पोजीशन यहां पे है, ठीक। अब ये इक्विनॉक्स की जब पोजीशन आएगी तो इसे देखिएगा, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन एकदम बराबर बनेगा पूरे दोनों पॉइंट्स पे, ठीक है। फिर अब क्या होता है, विंटर सोलिस्टिस जो आएगा, इसमें टिल्टेशन, जो पिछला इमेज था और ये वाला इमेज में थोड़ा सा टिल्टेशन का फर्क है बस ये, ठीक। अब यहां पे आप गौर से देखेंगे अगर तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन एकदम बराबर बन रहा है पोल्स पे, ठीक है। तो इस तरह से पूरा फिनोमिना होता है और बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमिना है। आगे देखिए आप इक्विनॉक्स को और समझते हैं अच्छे से। तो when the direct rays of sun falls on the equator, direct rays of the sun falls on equator, ठीक है, neither of the pole is tilted towards the sun, दोनों पोल्स इक्वली दिख रहे होते हैं, therefore the whole earth experiences equal days and equal night. Clear है? 23 सितंबर और 21 मार्च, दो दिन ऐसे होते हैं जिस दिन ये इक्विनॉक्स देखने को मिलता है। इसे हम ऑटम सीजन कहेंगे, नदर्न हेमिस्फीयर के हिसाब से बता रहा हूं, 23 सितंबर को, और इसे हम क्या कहेंगे, स्प्रिंग सीजन कहेंगे 21 मार्च को। तो ये स्प्रिंग हो गया, ये ऑटम हो गया, तो ये ऑटम इक्विनॉक्स कहलाएगा, ये स्प्रिंग इक्विनॉक्स कहलाएगा, ठीक है। अब देखो क्या है, सम अप करते हैं तो रोटेशन वाला जो पूरा खेल है वो डे और नाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। रेवोल्यूशन वाला जो होता है तो वो क्या होता है, चेंजेस इन दी सीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। I hope चीजें समझ में आई आपको सारी, क्लियर। इक्विनॉक्स पे जैसे ये पोजीशन होती है दोनों तरफ एकदम सेम, क्योंकि दोनों पोल्स दिख रहे होते हैं सन को, ठीक है। और ये ऑटम सीजन होता है हमारे यहाँ, जैसे जब नॉर्थ के हिसाब से अगर बात करें तो नदर्न हेमिस्फीयर में उस समय पे क्या होता है, विंटर्स आने वाले रहते हैं, ऑटम बड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। और स्प्रिंग भी क्या लगता है, वसंत भी बड़ा सुंदर लगता है। तो ये क्योंकि, अ, एक्सट्रीम कहीं पे भी नहीं होता ना, आपको विंटर्स होते बहुत ज्यादा ना बहुत ज्यादा समर्स होते, तो ये इक्विनॉक्स में इक्विलेबल क्लाइमेट देखने को मिलता है। फाइनली इन सारे एग्जाम्पल्स के साथ में, सारे मोशंस के साथ में हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई है, समझ आई है, कैसी लगी है बताइएगा जरूर। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम NCERT Solutions को डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के? तो जी हाँ, जिस चैप्टर को हम थ्योरी पार्ट पे कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ चुके हैं, हर टॉपिक को, सब टॉपिक को समझ चुके हैं। एक वीडियो लेक्चर में मैंने आपको पूरा मैकेनिज्म समझाया है, कैसे दिन और रात होता है, कैसे, अ, सीजन्स बदलते हैं, वो सारा सब कुछ हमने पिछले वीडियो लेक्चर में पढ़ा था। अब हम इस वीडियो लेक्चर में ये जो चैप्टर है हमारा class 6 geography का chapter motions of the earth, इस चैप्टर को हम थ्योरी पार्ट पे तो कंप्लीट कर चुके हैं। क्वेश्चंस आपके पास हैं, ठीक है, आपकी बुक में NCERT क्वेश्चंस जो हैं। अब आंसर्स कहाँ हैं? तो आंसर्स मेरे पास है। हम एनसीईआरटी जो क्वेश्चंस हैं उनके सॉल्यूशंस को इस वीडियो लेक्चर में कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, देखिए क्या है। तो पहले आंसर दी फॉलोइंग क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर में, सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को हम समझते हैं। चलिए, देखिए यहाँ पे क्या है पहला question, what is the angle of inclination of the earth's axis with its orbital plane. ठीक है, मतलब मैंने आपको बताया था कि अर्थ एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है, घूमता है, ठीक है। अब जब अर्थ एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है तो वो टिल्टेड है उसका एक्सिस, ओहो, ठीक है, उसका एक्सिस जो है वो क्या है, टिल्टेड है इस तरह से। चलो मिट गया, मिट जाने दो। तो टिल्टेड एक्सिस होने के कारण क्या है, अब क्वेश्चन यही पूछा कि एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बता दो कितने एंगल पे झुका हुआ है। तो the angle of inclination of earth's axis with its orbital plane is 66.5, ठीक है, 66 डिग्री 30 मिनट्स जो है तो वो है, या फिर 23 डिग्री 30 मिनट्स जो कहना चाहो, तो वो उसका क्या है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है। चलो बढ़िया, आगे क्या है, डिफाइन रोटेशन एंड रेवोल्यूशन। दोनों चीजों को डिफाइन करना है, रोटेशन और रेवोल्यूशन को। आपको पता है अपने एक्सिस पे घूमना रोटेशन, सन के अराउंड रिवॉल्व करना, ठीक है, वो क्या है, रेवोल्यूशन। तो rotation is the movement of the earth on its own axis, ठीक है। तो जब खुद की एक्सिस पे घूमता है तो वो क्या हो गया, रोटेशन हो गया। जैसे बहोरी घुमाते हो आप कभी, आपने तो नहीं घुमाई होगी, ठीक है, अभी सिक्स क्लास में जो है, जो हाँ सिक्स क्लास बहुत पहले जिन लोगों ने पास कर चुकी है, जैसे आप आज क्या है, आज आपका बचपन पबजी में परेशान हो आप लोग, हम लोगों का बचपन क्या था, बहोरी घुमाते थे, कंचे खेलते थे, वो सारी चीजें होती थी ना। तो वो बहोरी जो घूमती है वो रोटेट करती है, ठीक है, वो रोटेशन हो गया। रेवोल्यूशंस, अब रेवोल्यूशन को समझो क्या है, तो the movement of the earth around the sun is in an orbit, ठीक है, fixed path is called revolution. Revolution क्या होता है कि जो movement of the earth in an fixed orbit, एक फिक्स्ड ऑर्बिट में जब अर्थ जो है तो वो घूमता है, ठीक है, अर्थ जब एक फिक्स्ड ऑर्बिट में घूमता है अराउंड सन, ये सन है तो सन के अराउंड जब एक फिक्स्ड ऑर्बिट में घूमता है तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है रेवोल्यूशन। उस मूवमेंट को रेवोल्यूशन कहते हैं हम, ठीक है। Second type of motion of the earth, पहला रोटेशन हो गया, दूसरा रेवोल्यूशन हो गया। It takes 365 days 1 year and 6 hours to revolve once around the sun. तो एक चक्कर काट के पूरा घूम के आने में कितने दिन लग जाते हैं, 365 डेज और 6 आवर्स। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है देखो, what is a leap year. तो अब आप ये बोलोगे 365 डेज और वो 6 दिन, 6 घंटे जो ऊपर लगे थे ना उसी को मिला के हम लीप ईयर बनाते हैं। आंसर देखो क्या लिखेंगे, तो the movement of earth on its axis around the sun takes 365 days and 6 hours, इतना टाइम लगता है। We ignore 6 hours for the sake of convenience, तो कन्वीनियंस के लिए हम 6 घंटों को इग्नोर कर देते हैं, ठीक है, sake of convenience and consider a year consisting of 365 days. और इसीलिए हम क्या बोलते हैं कि एक साल में 365 दिन होते हैं बस। अब लेकिन वो 6 घंटे तो बच गए, एक साल बचेंगे, 2 साल बचेंगे, 3 साल बचेंगे, 4 साल, और 4 साल बाद तो पूरा एक दिन हो जाएगा, और 4 साल के बाद में 40 साल अगर निकालोगे तो 10 दिन हो जाएगा, तो ऐसे तो आपका पूरा कैलकुलेशन बिगड़ जाएगा। तो ये जो 6 घंटे बचते हैं तो हम क्या करते हैं, saved 6 hours are added to make a day, ठीक है। तो 6 घंटे जो बचाए, इन सारे 6 घंटे बचाए हुए 6 घंटे को we are adding up, we are adding up and making a day, ठीक है, एक दिन बना देते हैं। 6 into four is equal to 24, तो 24 आवर्स का एक डे बनाएंगे over the span of 4 years. तो 4 इयर्स तक we will save 6 hours each every year, ठीक है। And ultimately what we are going to do, we are going to add up those 6 hours and make a day. एक दिन बना लिया, and then these, uh, this created day, एक जो डे हमने बनाया ना, इस डे को हम क्या कर रहे हैं, इस डे को दिस सरप्लस डे, जो सरप्लस डे आपने क्रिएट किया है वो तो था, लेकिन आपने ऐड करके जो बनाया, तो this surplus day is added to the month of February, and in every 4 year February is of 29 days in spite of 28 days. तो नॉर्मली फरवरी में 28 डेज होते हैं, लेकिन हर साल जब मतलब हर 4 सालों में एक बार लीप, लीप ईयर आता है तो हम क्या कर देते हैं, फरवरी को हम 29 डेज का बना देते हैं। The year with 366 days is called leap year. और जिस साल में एक दिन ज्यादा स्कूल जाना पड़ेगा आपको, वो 366 डेज वाला जो एक ईयर होता है उसे क्या कहते हैं, लीप ईयर कहते हैं। फाइन, आगे देखो क्या, differentiate between the summer and winter solstice, ठीक है, समर और विंटर सोलिस्टिस बताओ। तो देखो समर सोलिस्टिस सिंपल सी चीज है, जब हमारे यहाँ समर्स में दिन बड़े होते हैं, और विंटर सोलिस्टिस मतलब जब हमारे यहाँ, जब क्या होता है विंटर्स में हमारे यहाँ दिन छोटा होता है, सबसे छोटा दिन होता है, ठीक है। इसको अब आंसर कैसे लिखना देखो, the days are longer with short shorter nights in northern hemisphere, ठीक है, डेज बड़े हैं जो समर्स में होता है, ठीक है, इन नदर्न हेमिस्फीयर, हम नदर्न हेमिस्फीयर के रेफरेंस से पढ़ रहे हैं, while the conditions are reversed in southern hemisphere. Southern hemisphere में रिवर्स क्यों हो जाती है, क्योंकि वहां पे विंटर्स हैं, तो वहां पे दिन छोटे होंगे, रात बड़ी होगी, ठीक है। This position of the earth is called summer solstice. आपका होमवर्क दे रहा हूं मैं, आपको बताना डेट कौन सी है इंडिया में, मतलब वर्ल्ड में समर सोलिस्टिस कब बनाया जाता है। अब विंटर सोलिस्टिस देखो, the southern hemisphere experiences summer and it is winter in northern hemisphere. तो अब क्या होता है कि जब सदर्न हेमिस्फीयर में समर हो रहा होगा, क्यों? क्योंकि direct solar insolation Tropic of Capricorn पे होगी, ठीक है। और इंडिया में क्या हो रहा होगा उस समय पे, इंडिया में, सॉरी इंडिया में या फिर नदर्न हेमिस्फीयर में, पूरे पूरा नदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो रहा होगा उस समय पे, विंटर, ठीक है। तो the days are longer with shorter nights, तो यहां पे क्या होता है, days are longer with shorter nights in southern hemisphere. हमारे यहां तो दिन छोटे हो जाएंगे, सदर्न हेमिस्फीयर में दिन बड़े हो जाएंगे, ठीक है। This position of the earth is called winter solstice, तो इसे विंटर सोलिस्टिस कहा जाता है। आपको इसकी भी डेट बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। ये आपका होमवर्क हो गया जो हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था, ठीक। अब अगला क्वेश्चन क्या है, what is an equinox. Equinox क्या होता है, बराबर वाले दिन। तो on twenty first March and twenty third September, ठीक है, the whole earth experiences equal night, equal nights and equal days because of neither of the pole is tilted towards the sun and the equator receives direct rays, direct sun rays, rays है यहाँ पे, ठीक है, direct sun rays. This is called an equinox. तो इसको मैंने प्रैक्टिकली आपको पिछले वीडियो में समझाया भी था, एक बार फिर समझा देते हैं। ये सन है, तो जब ये पोजीशन होती है, ठीक है, सन और अर्थ की ऐसी पोजीशन होती है, अब क्या होगा कि यहां से अगर सनरेज आ रही है तो सनरेज डायरेक्ट कहां आएगी, सनरेज डायरेक्ट आएगी कहां पे, इक्वेटर पे। और ये पूरा पोल जो है, तो पूरा पोल क्या कर रहा होगा, इक्वल अमाउंट ऑफ सनरेज को विटनेस करता है। तो equal days equal night, equal days equal night जब होगी तो अब उसे क्या कहा जाता है, इक्विनॉक्स। और साल में दो बार होता है। अच्छा दो बार क्यों होता है ये भी समझ लो, ठीक है। वैसे तो मैं बता चुका हूं पिछले वीडियो में, दो बार क्यों होता है कि एक बार तो जब सन और अर्थ की ऐसी पोजीशन रहेगी तब, अब जब सन अर्थ घूम के इधर आ जाएगा तो अब देखो क्या ये इधर सन है तो सन छुप गया, इधर भी क्या होगा, इक्वल डेज और इक्वल नाइट रहेगी, ठीक है। तो ऐसी दो बार पोजीशन होती है, इन्हें इक्विनॉक्स कहा जाता है। तो ये दोनों इक्विनॉक्स हमने देख लिए, कब कब, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च पे होता है, ट्वेंटी थर्ड सितंबर पे होता है, बराबर दिन बराबर रात वाला, ठीक है। आगे क्या अगला क्वेश्चन देखो, Why does southern hemisphere experiences winter and summer solstice in different times than that of northern hemisphere? तो सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर और समर क्यों आते हैं, ठीक है, समर सॉल्स्टिस क्यों आते हैं और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अलग क्यों आते हैं, तो उसका कारण तो आपको पता ही है, सिंपल सा, टिल्टेशन के कारण। तो जब सन की पोजीशन, जैसे ये सन है, ठीक है, और जब, चलो प्रैक्टिकली दिखाते हैं, प्रैक्टिक वैसे तो बता चुके हैं, फिर भी एक बार इच्छा ऐसी होती है कि बार बार बता दे तो बच्चों को एकदम क्लियर हो जाए, ठीक है। जब क्या होगा, ये पोजीशन होगी, सन इधर है, तो अब क्या होगा, डायरेक्ट सनरेज कहां जा रही है, डायरेक्ट सनरेज मान लो डायरेक्ट सनरेज जा रही है सदर्न हेमिस्फीयर में, तो सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, समर्स होंगे। लेकिन अब जब पोजीशन बदल जाएगी, ऐसी हो जाएगी, तो अब डायरेक्ट सनरेज कहां जा रही है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो सदर्न हेमिस्फीयर में क्या चले जाएगा, विंटर हो जाएगा। तो टिल्टेशन ही कारण है बस, सिंपल सी चीज। अगर टिल्टेशन नहीं होता तो सब कुछ एक जैसा होता, ठीक है। तो अब देखो क्या है, The southern hemisphere experiences winter and summer solstice in different times than that of northern hemisphere because of the earth's inclination and revolution. Earth revolve भी करता है, ठीक है, घूम रहा है, उसी के साथ साथ में इंक्लाइंड है, तो इसके चलते क्या होता है, इसके चलते दोनों हेमिस्फीयर में अलग अलग समय पे विंटर्स और समर्स आते हैं, विंटर्स और समर्स के साथ साथ में सॉल्स्टिस भी अलग अलग आते हैं। The Tropic of Capricorn receives direct sun rays due to tilting of south pole towards the sun on twenty second December. अब क्या होता है, ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर में जो सिचुएशन रहती है तो वो कुछ इस तरह की रहती है कि डायरेक्ट सनरेज कौन रिसीव कर रहा है, सदर्न हेमिस्फीयर रिसीव कर रहा है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो direct sunrays twenty three degree thirty minute south वाला जो एरिया है वो डायरेक्ट सनरेज रिसीव कर रहा है, डायरेक्ट सनरेज रिसीव कर रहा है, टूटा नहीं है बच गया, ठीक है। तो जब डायरेक्ट सनरेज रिसीव कर रहा है तो उसके चलते क्या होता है, वहां पे समर्स रहने वाले हैं, ठीक है। The vertically falling rays sun rays at the Tropic of Capricorn 23 degree 30 minutes या फिर 22, uh, 23 degree point five south provides heat to the larger portion of it. तो इस कारण से सदर्न हेमिस्फीयर में लार्जर पोर्शन में हीट रहती है तो वहां पे समर्स होगा। Therefore it is summer in southern hemisphere, आया समझ में, and winter in northern hemisphere. On twenty first June the northern hemisphere is tilted towards the sun. और ये जो पूरी कहानी बताई ये उल्टी हो जाती है कब, ये रिवर्स हो जाती है ट्वेंटी हाँ देखो ये यहाँ पे हमने अभी तक जो समझा तो ये किसका था, ये पूरा पार्ट था विंटर सॉलिस्टिस का, मतलब सदर्न हेमिस्फीयर में क्या चल रहा है, समर्स चल रहा है एक तरह से, लेकिन वो विंटर सॉलिस्टिस बोलेंगे क्योंकि हिस्ट्री जो लिखी गई है, Geography जो लिखी गई है, तो सब कुछ नॉर्थ के हिसाब से लिखा गया है, ठीक है। अब आगे अगर हम देखते हैं तो ऑन ट्वेंटी फर्स्ट जून तो सिचुएशन रिवर्स हो गई, अब ऐसी रिवर्स हो जाएगी सिचुएशन, तो अब डायरेक्ट सनरेज कहां जा रही है, नदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। तो twenty first June the northern hemisphere is tilted towards the sun. These areas receive more heat because of rays falling directly on the Tropic of Cancer. इस समय पे rays direct Tropic of Cancer पे जाएंगी and it is summer there, ठीक है। तो समर की स्पेलिंग यहाँ पे डबल एम कर लेना, summer there while winter in southern hemisphere. तो ये पूरी कहानी रहती है, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन कि क्यों अलग अलग टाइम पे अलग अलग सोलिस्टिस ये सारा सब कुछ होता है, तो उसको एक्सप्लेन कर लिया एलोबरेटली। आगे देखो क्या है, why do the poles experience about six months day and six months night. हाँ जी, ये अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आपने जैसा मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था क्या कि सिक्स मंथ डेज होते हैं पोल्स पे, सिक्स मंथ की नाइट्स होती हैं। तो अब ऐसा नहीं कि पूरे छह महीने रहने वाला अंधेरा, छह महीने उजाले वाला, लेकिन ऐसा होता क्यों है उस चीज को भी समझिए थोड़ा सा। तो क्या होता है कि अगर अभी सनरेज जा रही है सदर्न हेमिस्फीयर पे तो ये सदर्न हेमिस्फीयर के नीचे तक जाती है एकदम, ठीक है, जिसके चलते जो पोल वाला एरियाज रहते हैं तो पोल वाले एरियाज पे क्या रहेगा, कंटिन्यूस डे लाइट रहेगी। और नॉर्थ में अगर देखोगे ऊपर तो नॉर्थ में जो पोल्स हैं तो वहां पे कंटिन्यूस क्या रहेगी, डे लाइट नहीं रहेगी। तो इस कारण से सिक्स मंथ्स के डेज, सिक्स मंथ के नाइट्स, इस तरह से चीजें चलती है, ठीक है। तो the north pole remains inclined toward the sun for six month due to the due to which places beyond Arctic circle experiences continuous daylight, ठीक है। तो जो एकदम नॉर्थ पोल है उसके अलावा भी क्या जो प्लेसेस हैं, places beyond Arctic circle experiences continuous daylight, ठीक है, for about six months, while the south pole remains away from the sun for six months and experiences night for same period, ठीक है। और जो साउथ पोल है तो जब तक सनरेज डायरेक्ट आर्टिक सर्कल के ऊपर तक जाएगी तो साउथ पोल पे तो सनरेज जाना ही नहीं है, तो वो क्या करता है, वो वो सनरेज से डिप्राइव्ड होता है, उसको सनरेज नहीं मिलती साउथ पोल को, तो उसके चलते वहां पे क्या होती है, सिक्स मंथ की नाइट हो जाती है। और यही चीज रिवर्स हो जाती है, same condition reverses for the next six month when south pole is inclined towards the sun and experiences day while north pole experiences night, ठीक है। तो ये चीजें रिवर्स हो जाती है कब, जब साउथ पोल पे डायरेक्ट सनरेज आ रही होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो, तब वहां पे डायरेक्ट सनरेज आ रही होती है, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ हुआ। आगे देखो क्या है, अब आ गए हमारे पास में टिक द करेक्ट आंसर, ये आपका फेवरेट है, ठीक है, आपको आंसर मन में बताना है। तो क्या है, the movement of earth around the sun, earth around the sun क्या कहलाएगा, रेवोल्यूशन। तो revolution is the right answer. Direct rays of the sun fall on the equator on, equator पे कितनी तारीख को डायरेक्ट रेज आ रही होती है, इक्वेटर पे कितनी तारीख को डायरेक्ट रेज आ रही होती है, twenty first March, twenty first June, twenty second December. अब बताओ जरा इक्वेटर कहां पे है, तो इक्वेटर पे देखो दो बार आती है इक्वेटर पे, ये तो पता है हमें। अब ये और ये जो है तो ये तो समर और विंटर सोलिस्टिस हो गए, इक्विनॉक्स वाला दिन इसमें एक ही है ट्वेंटी सेकेंड मार्च, तो twenty second March is the right answer. आगे देखो क्या है, Christmas is celebrated in summer in, ठीक है, तो क्रिसमस जापान में समर्स में बनाई जाती है क्या? नहीं, क्रिसमस के टाइम पे जापान पे तो क्या, जापान क्योंकि नदर्न हेमिस्फीयर में तो विंटर ही रहेगा, ठीक है। इंडिया में भी विंटर रहता है क्रिसमस पे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया क्योंकि कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में है, तो ये ऑस्ट्रेलिया है, इस कारण से यहाँ पे क्रिसमस कब मनाया जाता है, समर्स में मनाया जाता है। क्रिसमस तारीख वही रहेगी ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर, लेकिन यहाँ पे क्या रहेगा, समर्स रहेंगे, ठीक है। इस समय वहां पे क्या है, एक तरह से अभी तो खैर इक्विनॉक्स वाली सिचुएशन है, ठीक है। अब देखो क्या है, cycle of the season is caused due to, cycle of the season, कभी विंटर कभी समर्स, ये क्यों आते हैं, ये आते हैं रेवोल्यूशन के कारण। आगे ना समझ में, ये जब सन को क्या करता है, रिवॉल्व करता है इस तरह से, तो रेवोल्यूशन के चलते क्या निकल के आएंगे, रेवोल्यूशन के चलते साइकिल ऑफ सीजन, कभी विंटर कभी समर, ये होने वाला है, ठीक है। आगे देखो, आगे फिलिप्स, ठीक है, अब फिलिप्स करते हैं फिल्म, तो क्या है, a leap year has, leap year में कितने दिन होते हैं, 366 नंबर ऑफ डेज होते हैं। The daily motion of earth, daily motion जो घूमता है डेली, उसे क्या कहते हैं, रोटेशन। तो ये daily motion is known as rotation. The earth travels around the sun in elliptical orbit, जो ऑर्बिट रहता है ना, ये ऑर्बिट, ये एकदम सर्कल नहीं रहता, इलेप्टिकल रहता है, तो, अ, इलेप्टिकल ऑर्बिट, ठीक है। अब क्या है अगला, the sun's rays fall vertically on the tropic of dash on twenty first June. हाँ जी, ट्वेंटी फर्स्ट जून पे सनरेज जो होती है तो वो वर्टिकली किस पार्ट पे होती है, नदर्न हेमिस्फीयर में होती है, सदर्न हेमिस्फीयर में होती है, तो नदर्न हेमिस्फीयर में होती है, ठीक है। तो अब नदर्न हेमिस्फीयर में जब वर्टिकल होती है सनरेज, तो नदर्न हेमिस्फीयर में कौन सा ट्रॉपिक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। अब देखो क्या है, days are shorter during dash season, तो दिन छोटे कब होते हैं, हमारे यहाँ जैसे आपने समर्स में देखा होगा, समर्स में सुबह सात बजे से उजाला हो जाता है, ठीक है, सात या फिर और पहले छह बजे से मॉर्निंग हो जाती है, और वो छह बजे से, अ, सात बजे तक मॉर्निंग रहती है, ठीक है, मतलब डे लाइट रहती है। तो, अ, डे लाइट जो रहती है तो वो डेज बड़े बड़े तो समर्स में होते हैं, लेकिन वही विंटर में डेज अगर देखोगे तो आप सुबह सात बजे तक, अ, डे लाइट नहीं आती और शाम में साढ़े पांच बजे अंधेरा हो जाता है। तो इसलिए हम क्या कहेंगे, विंटर्स में डे आर शॉर्टर, तो विंटर्स, ठीक है, ये विंटर्स हो गया। So this was all about the chapter. हमने चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे भी पूरा पढ़ लिया है, सारे क्वेश्चन आंसर्स भी डिस्कस कर लिए हैं और सारा चैप्टर जो है पूरा यहाँ पे खत्म होता है। आई होप सारी चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.